Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? जैसा कि आपको पता है कि मेरा hunza ट्रिप चल रहा है और आज है हमारे ट्रिप का सिक्स डे। सुबह मॉर्निंग में हमने किया है नाश्ता, आप देख सकते हैं बहुत जल्दी जल्दी में हमने किया है नाश्ता क्योंकि आज हमने जाना है बोटिंग करने के लिए, जो कि यहाँ से hunza से तकरीबन ट्वेंटी से थर्टी मिनट का रास्ता है। आ, मैं वहाँ जाकर आपको दिखाती हूँ कि हमने आज का दिन कैसे स्पेंड किया। आज हमारा लास्ट डे है यहाँ पर। रात को हमने बारबेक्यू भी करना है। तमाम वीडियो को आपने एंड तक वॉच देख करना है और आपने बताना है मुझे कि वीडियो आपको कैसी लगी। ये है मेरा आज का ड्रेस जो मैंने पहनना है। मैंने कहा आपको अपना ड्रेस भी दिखा दूँ। ये मेरे हस्बैंड ने मुझे गिफ्ट किया था। इंशाअल्लाह आपको अपने जो मेरे हस्बैंड ने मुझे अभी गिफ्ट्स दिए हैं उनकी वीडियो भी मैं बहुत जल्द आपको दिखाऊंगी। ये वाला ड्रेस मुझे वेयर करना है और फिर मुझे निकलना है। नाश्ता कर चुके हैं हम, बस अब हमने जल्दी जल्दी से तैयार होना है। और ये रहा मेरा पर्स और हम हो चुके हैं तैयार और निकल रहे हैं होटल से होटल से। और चलें फिर अपना व्लॉग शुरू करते हैं और आपको भी आज करवाती हूँ बहुत सारा एंजॉय। और मुझे आपने बताना है कि आपको मेरे ये ट्रिप कैसा लगा, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलेगी। मेरा चैनल बिल्कुल न्यू न्यू है और मैं चाहती हूँ कि मेरे स्वीट स्वीट से व्यूवर्स मुझे जो है वो कंप्लीट रिव्यू दें कि मेरी वीडियोस कैसी हैं। मैं सबसे पहले होटल से निकल कर, मुझे फ़्लावर्स बहुत पसंद है। मैं जहाँ फ़्लावर्स देखती हूँ मुझे ये होता है कि मैं उन्हें अपने कैमरे में कैद कर लूँ क्योंकि मुझे फ़्लावर्स बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ बहुत सारे हमारे गार्डन में, होटल के गार्डन में फ़्लावर्स लगे हुए थे जिनकी मैंने वीडियो ली। ये देख सकते हैं आप, बहुत ही खूबसूरत फ़्लावर्स थे। ज़िंदगी भी फूलों की तरह है, बस हंसती मुस्कुराती रहे तो बहुत अच्छी लगती है। और मेरा शौक़ है गार्डनिंग का, बट मैं कर नहीं सकती हूँ, लाइफ बहुत ज़्यादा बिज़ी है। ये देख सकते हैं कितने खूबसूरत खूबसूरत छोटे छोटे से फ़्लावर्स हैं यहाँ पर लगे हुए। <coughs> सॉरी, यहाँ पर भी ख़ुरबानियों के बहुत बड़े बड़े दरख्त लगे हुए थे। हमने बहुत सारी ख़ुरबानियाँ तोड़ के यहाँ खाई हैं। फ़्रेश फ्रूट्स हमने hunza में बहुत ज़्यादा एंजॉय किए हैं और बहुत हमें मज़ा आया। मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि अगर आप किसी कोई टूर प्लान कर रहे हैं तो hunza का टूर प्लान कीजिए। बट एक बात और आपको बताती चलूँ कि hunza में थोड़ी सी महंगाई है, यानी कि यहाँ थोड़ा डॉलर सिस्टम चलता है क्योंकि टूरिस्ट काफ़ी ज़्यादा आते हैं बाहर से भी। और अब हम निकल चुके हैं बहुत ही खूबसूरत पहाड़ी सिलसिले के दरमियान में। यहाँ हमने करनी है बोटिंग और इस जगह को कहते हैं atabadlake, ठीक है। यहाँ पर बहुत अच्छी बोटिंग है, बहुत मज़ा आया हमें यहाँ बोटिंग करके। यहाँ हमने, मैंने आपको पिछले व्लॉग में भी दिखाया है कि हम यहाँ इस जगह पर atabadlake गए थे।
ईद के सेकेंड डे, बट सब कुछ बंद था, कुछ इंजॉय नहीं कर सके, वापस आ गए। तो आज का दिन फिर हमने सोचा कि क्यों ना इस जगह को हम इंजॉय करें। और ये देख सकते हैं आप, यहाँ बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की बोटिंग्स थी, बट हाई काफ़ी प्राइस काफ़ी हाई थे, बट ज़ाहिर सी बात है इतनी दूर हम घूमने फिरने के लिए गए हुए थे, सैर व तफरी के लिए, तो ये एक लाजमी पॉइंट था। हमने दो बोटिस दो शिप्स अपने किए थे क्योंकि हम काफ़ी सारे लोग थे और बहुत मज़ा आया यहाँ पर। मैंने काफ़ी अच्छे व्यूज़ लेने की पूरी कोशिश की है कि आपको अच्छे से जो है वो दिखा सकूँ सारी जो हमने सैर व तफरी की। बट आपको पता है थोड़ा सा कंफ्यूज्ड भी इंसान हो जाता है, कितने सारे लोगों में कैमरे से वीडियोस बनाना थोड़ा सा अजीब सा लगता है। बट फिर भी मैंने काफ़ी कोशिश की है कि बहुत ही अच्छे से जो है वो आपको ये ट्रिप जैसे मैंने इंजॉय किया है इसी तरह आपको भी इंजॉय करवाऊँ। वेदर के हिसाब से बात कर लूँ तो इस वक्त का वेदर जो कि ईद का वेदर था, ये यहाँ पर थोड़ा गर्मी का वेदर था। मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आप जो है वो दिसंबर में अगर यहाँ जाते हैं तो आपको यहाँ का वेदर बहुत अच्छा मिलेगा, बहुत मज़ा आएगा। हमें थोड़ा गर्मी का वेदर मिला बट बट ओके, मज़ा आया, इंजॉय किया खूब सारा और साथ में आपको भी इंजॉय करवाया। कमेंट्स लाजमी कीजिएगा। और ये देख सकते हैं ये हमारी बोट थी। इसके बाद हम घर पहुँचे, काफ़ी थक चुके थे, बट रात को था बारबेक्यू। सुबह फजर में हमने निकलना है। रात को हमने बहुत ही यमी सा बारबेक्यू तैयार किया और ये देख सकते हैं आप। और फिर हमने सब ने मिलकर जो है वो खाना खाया। बहुत ही यम सा डिनर था हमारा, बहुत हमने इंजॉय किया रात को अपना डिनर। सुबह पाँच बजे हमें जो है वो होटल से निकलना है क्योंकि हम चाह रहे हैं कि ज़रा जल्दी जल्दी से हम अपना सफ़र जो है वो hunza से लाहौर का अब तय कर लें। और कोशिश रहेगी, कोश मेरी पूरी कोशिश रही कि मैं आपको तमाम जो मनाजिर थे वो दिखाऊं। अब वापसी पे मैं आपको कोई मनाजिर नहीं दिखाऊंगी, बस आज का व्लॉग जो है वो यहीं पर एंड करेंगे। हमने रात को किया बारबेक्यू, सुबह पाँच बजे हमने यहाँ से निकलना है। हमारा नाश्ता जो है ब्रेकफास्ट वो सुबह दोबारा हमारा नगर में ही है। नगर में काफ़ी अच्छा होटल था तो हमने सोचा कि नाश्ता जो है वो हम वहाँ पर करेंगे। नाश्ता और ब्रेकफास्ट ब्रे, सॉरी ब्रेकफास्ट हमने थोड़ा इस तरह से किया कि बारह बजे के करीब सुबह छः बज पाँच बजे हम निकल चुके हैं। ये आप देख सकते हैं कि अब हमने होटल को छोड़ दिया है और अब हम निकल चुके हैं। हमने नाश्ता किया तकरीबन बारह बजे के करीब, क्योंकि हमें ये था कि नाश्ता और खाना जो है वो थोड़ा हमारा साथ हो जाए, क्योंकि सफ़र था तो बहुत हैवी नाश्ता हमने नहीं करना था। बारह बजे के करीब नगर में हमने नाश्ता किया। यहाँ के रास्ते थोड़े पथरीले हैं पर हर चीज़ इंजॉय करनी चाहिए। ग्रीनरी आपको आज़ाद कश्मीर में ग्रीनरी मिलेगी, नारान कागान में ग्रीन ग्रीनरी आपको काफ़ी मिलेगी। अच्छा, एक चीज़ और, आ, nanga parbat की पहाड़ियाँ भी hunza के रास्ते में आती हैं। जाते हुए जाते वक्त मैं यहाँ पर वीडियो नहीं बना सकी थी कुछ थकावट की वजह वजह से, तो अब मैंने सोचा कि ये जब हमने यहाँ भी हमने स्टे किया था थोड़ी देर के लिए तो हमने, मैंने कहा कि यहाँ पर भी क्यों ना मैं आपको nanga parbat की पहाड़ियाँ भी दिखा दूँ। ये भी बहुत खूबसूरत प्लेस है और बहुत ही खूबसूरत जगह है यहाँ पर। ये आप देख सकते हैं, ये सारा, ये हमारी वैन खड़ी हुई है। यहाँ पर भी हमने थोड़ी देर स्टे किया क्योंकि ज़ाहिर सी बात है सुबह फजर में निकले हुए थे पाँच बजे, तो काफ़ी थक चुके थे। और फिर नगर में हमने नाश्ता किया, बहुत यमी सा नाश्ता था। वहीं से हमने जो है नाश्ता अपने होटल से ही लिया और नाश्ता करके बस अब हम निकलते हैं रात को। फिर हमारा स्टे है बाला, रात को हमारा स्टे था बालाकोट में। और अब बस शॉर्ट शॉर्ट सा आपको दिखा रही हूँ क्योंकि अब मैं चाह रही हूँ कि मैं इस व्लॉग को यहाँ पर एंड कर दूँ। ये हमारा मनाजिर हमारे होटल का, हमारी गाड़ी खड़ी हुई है नीचे और इसी के साथ हमारा व्लॉग जो है ये ख़त्म होता है। ये होटल भी बहुत अच्छा था। आ, <clears throat> आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। अगर कि आप चैनल पर नए हैं तो जाएं, मेरा hunza व्लॉग पूरा देखिएगा, मुझे कमेंट कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। इंशाअल्लाह अब अपनी डेली रूटीन की तरफ आऊँगी, जो कुछ अपनी लाइफ में मैं करती हूँ वो मैं आपको दिखाऊँगी। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।